बाहु बली नेता मुक्तार अंसारी की मौत पिछले कुछ दिनों पहले हार्ट-ईटेक से हो गई लेकिन पुलीज की अस्पेस्ट सेल के डारी के पण्दों को अगर पड़ते हैं तो पाते हैं कि मुक्तार अंसारी को मारने की योजना बहुत पहले भी रची गई थी और अगर कुछ हमारे सुत्र की अगर माने तो जिस रच से साल 2015 के बारे में जिकर आता है कि साल 2015 में मुक्तार अंसारी को मारने की एक साजिस रची गई थी राज़ानी दिल्ली में दिल्ली में हिरासत के दौरान में जब उसे लाय गया था इसी दौरान पे यहां पर मुक्तार अंसारी पर आत्महादी हमला करने के तयारी की गई थी और इसके लिए छे करो रूपे की सुपाडी कुछ ऐसे आरूपियों को दिया गया था जिसका वास्ता दिल्ली से नहीं था यह उत्र प्रदेश से नहीं था बल्की बीहार से था बीहार के एक मांवधी अपरदी को जाते थे उस वक्त में उसे लिए गया था उस मांवधी जो नेता रहे हैं जिस तरसे मांवधी अपरदी जो रहा है भरत सकसेना उसे 6 रौपे की सुपारी दे गई थि और उसे कहा गय उर्फ लंबु शर्मा को चुना गया था जो एक बहुत ही साब सूटर माना जाता है। और उसे चुनने के बाद पूरी साजिस रचे गई। हलाकि इस मामले में पूरे हत्ताकान को अंजाम देने में बरजेश सिंग और सुनील पांडे नाम के अपराधी का भी नाम सामने आया था और यह पता चला था कि पूरे साजिस को अंजाम देने के लिए एक कई लोगों के साथ में बैठ करके बात चीत की गई थी लेकिन पूरे ओपरेशन की जो तैयारी किया और उसके बाद आर उपी को पगड़ लिया था हलाकि इस पूरे ओपरेशन की दौरान में दिल्ली पूलिस का एक पूलिस कर्मी जो है वो उसकी मौत हो गए थी लेकिन एकतर से कहा जा सकता है स्पिसल सेल की टीम अगर उस वक्त में इ देली